हेलो योगीज कैसे हैं आप सबी हमारे जो पेट में कीडे हो जाते हैं जातर बच्छों के पेट में होते हैं तो कैसे पता लगाएं कि बच्छों के पेट में कीडे हैं और उनको कैसे ठीक करा जाएं बीना किसी दवाईयों के बना किसी बाहर की चीजों से बिलकुल नैश्रल अर्य ऐसे तरीके से कैसे ठीक時 किया गए ले जो है आजसे पहचाने गे का है है आग साथ में पहेचानें गीशाय سबने किटमें किड़े मैं शोते हुए बचेठ न लगते हैं मुह सेल निकलने लगती है कभी कभी फ्लाद में दर्द होता है भूब बहुत लगने लगती है या बहुत कम लगने लगती है कर भार होता है भूब बहुत लगती है और खाते भी अच्छा है लेकिन शरीर को नहीं लगता शरीर सूखने लगता है तो ऐसे में क्या करना चाहिए आडू के पत्ते जो आडू होते हैं उनके पतो का रस वो पीना है उसका रस पीने से आपके पेट में किसी भी तरीके कि अगर कीडे हैं तो वो बिलकुल खत्म हो जाएंगे आपको क्या करना है तो आडू का रस है वो लेना क्यासे है फिर में आपने सुना होगा कीडों की दवाई खाने से पहले कहते थे कि मीठा खाना जाहिए जिससे कीडे मीठा खाने आएंगे और वो दवाई खा लेंगे और वो भर जाएंगे तो हाँ आप ऐसा कर सकते हैं आडू का रस पीने से पहले आप थोड़ा सा कुछ मीठा खा लेजिए उसके बाद आप आडू का रस पी लीजे उसे क्या होगा कीडे जो है आपके बिलकुल खत्म हो जाएंगे और बच्चों के लिए बच्चों को भी आडू का रस दे सकते हैं कोई बुरा नहीं है बिलकुल नैच्रल है नुकसान बिलकुल भी नहीं करेगा छोटे बच्चे हैं तो वो खटी चार्ज भी आप उन्हें पिला सकते हैं खटी चार्ज से भी जो पेट के कीडे हैं बच्चों के वो खत्म हो जाते हैं आप खटी चार्ज पिला सकते हैं बच्चों को आडू के पत्तों का रस बहुत अच्छा है आप बच्चों को भी पिलाईए खुद भी पीजिए ये आपके पेट में कीडे कभी नहीं होने देगा आपके पेट में कीडे नहीं भी हैं आपके बच्चों के पेट में कीडे नहीं भी हैं तो हर 6 महिने में अगर आडू के पत्तों का रस पी लेते हैं तो वो आपके स्टमक के लिए अच्छा है एक तरीके से डिटॉक्स करता है और छोटे मोटे जो बैक्टिरिया होते हैं वो भी इससे बिलकुल खत्म हो जाते हैं वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें यूसफुल वीडियो है आगे भी शेयर करें और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए जिससे मेरा मोटिवेशन बढ़ता रहे और मैं आपके लिए ऐसे ही यूसफुल वीडियो बनाते रहूँ नमस्ते